गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम अरमान नामक पाठ पढ़ेंगे। इसके कवि है राम नरेश त्रिपाठी जी। चित्र में देखिए, दो बच्चे अपनी बुद्धि लगाकर एक जानवर को जो नहर में गिर गया है उसकी सहायता करने के लिए इन्होंने अपनी जान तक जोखिम में डालकर उसकी सहायता कर रहे हैं। मतलब यहाँ पर हमें निस्सहायों की एक जंतु की जीवन बचाया है और यहाँ पर हमने यह सीख, यह इस चित्र से हमें यह सीख मिलती है कि हर एक जब हम जन्म लेते हैं तो हम किसी कार्य के लिए ही हमारे जीवन को अर्पित करना चाहिए। सभी को सहायता करनी चाहिए, देश की रक्षा करनी चाहिए। इसी में हमारा जीवन सार्थक होगा। यहाँ पर चित्र में देखिए, अपने लिए जिए तो क्या जिए, तू जी ए दिल जमाने के लिए। मतलब खुद के लिए जिए ना तो हर कोई जीता है, परंतु जो दूसरों के जीत लिए जीता है वह बहुत ही महान व्यक्ति होता है। यहाँ पर तीन प्रश्न दिए गए हैं। केवल अपने लिए जीना क्यों व्यर्थ है? क्योंकि जीवन तो सब, सब हर कोई जीता है, हर कोई जन्म लेता है, परंतु जब हम सामने वालों की जो निस्सहाय होता है उसका उसके हम सहायता नहीं करते हैं तो वह जीवन व्यर्थ है। दूसरा प्रश्न, ज़माने के लिए जीने से क्या तात्पर्य है? ज़माने के लिए यानी हम समाज सेवा कर सकें और या हम किसी निस्सहाय को सहायता करें या देश के लिए हमारे प्राणों को त्याग करें, इस तरह ज़माने के लिए जीना इसका तात्पर्य हो सकता है। इस नीति के बारे में आपके क्या विचार है? इस नीति से हमें यह यह विचार है कि हमें हर कोई जीवन, जंतु या मानव कोई भी जीवन जीता है, परंतु जो जीवन यह सार्थक होता है दूसरों के लिए मदद करता है, दूसरों की मदद करता है, देश की सेवा करता है, तभी उसका जीवन सार्थक बन सकता है। है शौक यही अरमान यही, हम कुछ करके दिखलाएंगे, मरने वाली दुनिया में हम अमरों में नाम लिखाएंगे। है शौक यही अरमान यही, हम कुछ करके दिखलाएंगे, मरने वाली दुनिया में हम अमरों में नाम लिखाएंगे। यहाँ पर शौक यही अरमान, अरमान मतलब इच्छा, शौक का, शौक का अर्थ है कुछ कर दिखाने का।
हम कुछ करके दिखलाएंगे, मरने वाली दुनिया में हम अमरों में नाम लिखाएंगे। अमर मतलब जो देश की देश की रक्षा के लिए अपने प्राण त्याग करते हैं, देश की सेवा के लिए प्राण त्याग करते हैं, उन्हें कहते हैं अमर, देश के लिए मर मिटने वाले। तो यहाँ पर ऐसी शौक रखने चाहिए हमें, ऐसे अरमान रखने चाहिए कि देश के लिए हम अपने प्राण को बलिदान कर सके। जो लोग गरीब भिखारी है, जिन पर न किसी की छाया है, हम उनको गले लगाएंगे, हम उनको सुखी बनाएंगे। जो लोग गरीब भिखारी हैं मतलब जिसके प, सिर पर ना छत है, ना घर है, ना खाने के लिए खाना पानी है, जिन पर ना किसी का छाया है, छाया यानी माता पिता, जिसके कोई माता पिता नहीं है, हम उनको गले लगाएंगे। लग, गले लगाएंगे मतलब हम उनको आदर करेंगे और उनको उनकी सहायता करेंगे। हम उनको सुखी बनाएंगे मतलब उनको खाना पानी दिलाएंगे, उनकी सुरक्षा का कुछ व्यवस्था करेंगे। इस तरह हम उनको सुखी बना सकते हैं। जो हार कर मान कर बैठे हैं, उम्मीद मार कर बैठे हैं, हम उनके बुझे दिमागों में फिर से उत्साह जगाएंगे। जो हार मान कर बैठे हैं, उम्मीद मार कर बैठे हैं, हार मान कर यानी अगर अब जीवन में हमसे कुछ नहीं हो सकता, इस तरह जो हारता है, संघर्ष करते करते हार जाता है, उम्मीद मार कर बैठे हैं मतलब उसे अगर अब लगता है कि उसका कुछ नहीं होगा, हम उनके बुझे दिमागों में फिर से उत्साह जगाएंगे। हम उनको इस तरह प्रेरित करेंगे कि वह फिर से संघर्ष करे जीवन में और अपना नाम वर्चस्व कमाए दुनिया में और नाम कमाए। इस तरह हम उनको उत्साह, उनके दिलों में उत्साह भरेंगे। रोको मत आगे बढ़ने दो, आज़ादी के दीवाने हैं, हम मातृभूमि की सेवा में अपना सर्वस्व लगाएंगे। रोको मत आगे बढ़ने दो, हम देश के लिए आज़ादी के दीवाने हैं, हम देश को आज़ाद करना चाहते हैं, देश को हम किसी के सामने झुकने नहीं देंगे, हम मातृभूमि की सेवा करेंगे और हमारा सब कुछ हम न्यौछावर कर देंगे, हम देश की रक्षा करेंगे। इस तरह यहाँ पर कवि कहते हैं। हम उन वीरों के बच्चे हैं जो धुन के पक्के सच्चे थे, हम उनका मान बढ़ाएंगे, हम जग में नाम कमाएंगे। हम वीरों के, वीर मतलब जैसे सुभाष चंद्र बोस जी है, जैसे सुभाष चंद्र बोस जी है, महात्मा गांधी है, नेहरू जी है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी है, ये सारे लोग बहुत सारे वीर अपने देश के लिए अंग्रेज़ों से, उन्होंने अंग्रेज़ों से आज़ादी के लिए वो अपने प्राणों तक उन्होंने बलिदान किया है। हम उनके बच्चे हैं, हम मतलब उनकी ही छत्र छाया में हम अपने देश की रक्षा करेंगे। और धुन के पक्के सच्चे थे, मतलब जो सोचते हैं और उस वह कर दिखाते हैं। हम उनका मान बढ़ाएंगे, हम उनका नाम रखेंगे, उनका नाम रोशन करेंगे, हम जग में नाम कमाएंगे। इस तरह हम देश की रक्षा के लिए हमारे प्राणों को बलिदान भी करेंगे और हम देश की सेवा करेंगे। इस तरह हम समाज में, जग में, संसार में हमारा नाम कमाएंगे। ऐसी हमारी सोच है। तो बच्चों, इस पाठ से हमने यह सीखा है कि हमें सबकी सहायता करनी है और सबको गले लगाना है, ऊंच नीच का भेदभाव नहीं रखना है। देश के लिए हमारे प्राणों तक बलिदे बलिदान करना है और वीरों के नाम को हमें उनका मान सम्मान रखना है सभी की, और जग में हमें अपना नाम कमाना है। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पाठ समझ में आया हो। आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।